नमस्कार दर्शकों, DeshTV के खास बात में आप सबका स्वागत है। जैसा कि इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं फिल्म जगत से, साहित्य जगत से और खेल जगत से नामचीन हस्तियों के बारे में। आज हमारे साथ है छॉलीवुड के नवोदित कलाकार ASHRAF ALI जी। ASHRAF ALI जी नमस्कार।
नमस्कार।
तो अशरफ जी बताइए हमारे दर्शकों को कि आपकी शुरुआती स्कूली जीवन से कैसा रहा आपका स्कूल का सफ़र?
आ, हर किसी के लाइफ में एक सपना होता है कि जो हम पर्दे पर देखते हैं उसको हम भी हीरो बने। बस नॉर्मल वैसे ही है कि स्कूल टाइम से आ, मेरे अंदर ये था कि मुझे आ, हर कोई अपना एक करियर चुनते हैं। मैंने शुरू से सपना देखा था कि मुझे भी हीरो बनना है और बस जैसा कि आ, एक प्लेटफॉर्म मिलता है स्कूल का, उस स्कूल के प्लेटफॉर्म से मैंने डांस आ, करते हुए आगे बढ़ा। फिर आ, हमारे इंडस्ट्री में, छॉलीवुड की इंडस्ट्री में आ, निरंतर मैं मतलब प्रयास करता रहा और ऑडिशंस वगैरह बहुत मैंने दिए हैं।
जब आपने ऑडिशंस दिए तो आपको लगा कि कुछ चुनौती आपके सामने चुनौतियाँ भी आई होंगी, तो किस टाइप से, किस प्रकार से आपके सामने ऐसी चुनौती आई?
अब कंपलसरी है, जब बड़ा चीज़ इंसान बड़ा सपना देखता है तो उसको पाने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है, है ना। मैंने भी शुरू में बहुत ठोकरें खाई हैं और ठोकर खाने के बाद इंसान संभलता है, ये बात मुझे पता था, जैसा कि लोग कहते हैं, तो इसलिए मैंने पीछे नहीं हटा और प्रयास करता रहा। आखिरी में मुझे एक वो प्लेटफॉर्म मिला जहाँ से मैंने अपनी मतलब एज ए एक्टिंग के रूप में अपना वर्क स्टार्ट किया हूँ।
आपकी पहली फिल्म है प्रेम की बंधना, आ, इसके बारे में आप कुछ बताना चाहेंगे दर्शकों को?
हाँ बिल्कुल, मतलब प्रेम के बंधना जो कि हमारे छत्तीसगढ़ के सुपरस्टार हैं अनुज शर्मा, उनके साथ मुझे फर्स्ट टाइम सिल्वर स्क्रीन पर कैमरे पे फेस करने का मौका मिला और ये मेरे लाइफ का बहुत ही स्पेशल मोमेंट है, क्योंकि हर एक कलाकार को मौका मिलता है, मुझे मौका मिला छत्तीसगढ़ के छॉलीवुड के सुपरस्टार के साथ काम करने का। ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात और सौभाग्य की बात है।
जी, जैसा कि आपने बताया कि आपको अनुज शर्मा जी के साथ काम करने को मिला, आपको उनसे कुछ सीखने को भी मिला होगा, आप दर्शकों को बताना चाहेंगे?
हाँ, चूँकि मैं अगर एक प्रकार से बोला जाए, मैं अपना आदर्श भी मानता हूँ हमारे अनुज शर्मा जी को और उनकी एक्टिंग मुझे बहुत पसंद है। चूँकि मैं उनको फॉलो करता हूँ कि उनके जैसा कॉमेडी करूँ, उनके जैसा एक्टिंग करूँ, और नेचर वाइज तो वो बहुत अच्छे इंसान हैं, जो मैं अपने ऊपर उस चीज़ को लागू करना चाहता हूँ, कोशिश करता हूँ कि उनके जैसा मैं भी बन सकूँ।
तो फिल्मी लाइन में आने से पहले आपने मॉडलिंग की होगी, शुरुआत किया होगा।
हाँ बिल्कुल। आ, मैं वैसे ख़ास रहने वाला तखतपुर का हूँ, जो बिलासपुर ज़िले में है, और बिलासपुर में एक मॉडलिंग शो हो रहा था। जब मुझे पता चला कि यहाँ मॉडलिंग शो हो रही है, फैशन, तो मैं उसमें पार्टिसिपेट हुआ और इत्तेफाक कह लीजिए या कहीं ना कहीं मेरा फर्स्ट सीढ़ी था या एक इंसान को मौका मिलता है कि मैं उस ऐसे ही बस उस शो पे गया किस्मत आजमाने के लिए, और बाई लक मैं उस जगह में मिस्टर बिलासपुर रहा और विनर रहा। तो ये मेरे लिए और भी मेरे कॉन्फिडेंस को बढ़ाया।
अच्छा।
ये जो चीज़ था मैंने सोचा नहीं था, बस चले गया था कि अपने अंदर कॉन्फिडेंस कॉन्फिडेंस पैदा करूं या जो झिझक होती है उसको दूर करने के लिए। बट वहाँ जाने के बाद मुझे सीधा सीधा विनर के लिए चुन लिया गया, जो मेरे लिए बहुत अच्छा चीज़ रहा और मेरी कॉन्फिडेंस वहाँ से और भी ज़्यादा बढ़ी। फिर मैंने फिल्म की तरफ अपना रुख किया।
मॉडलिंग क्षेत्र से जब आप जुड़े तो उस बीच कुछ प्रोडक्ट्स भी आए होंगे, तो आप उससे भी संबंधित कुछ प्रोग्राम किए हैं, किया होगा आपने?
ना, ऐसा नहीं हुआ है, क्योंकि मेरे लिए वो फर्स्ट टाइम था और फर्स्ट टाइम रहने के साथ साथ बस एक मैंने प्रयास किया था, प्रयास किया और उसमें विनर हुआ। और विनर होने के बाद मैं सीधा सीधा फिल्म, चूँकि मेरा पैसा था कि मैं फिल्म लाइन पे जाऊँ, मेरी एक बहुत बड़ी सब बहुत बड़ा सपना है मेरा, तो मैंने मॉडलिंग को ही ना चुनते हुए सीधा फील्ड लाइन, एक्टिंग लाइन पे कूद दिया। और एक्टिंग के लिए फिर मैं अपना ऑडिशंस वगैरह शुरू किया। लाइक रायपुर आया और भी बहुत सारे प्रोडक्शन हैं, उस प्रोडक्शन में जा कर के ऑडिशंस दिए, डायरेक्टर्स लोगों से संपर्क मैंने करने का कोशिश किया। इस तरीके से मैं आज इस मुकाम पे, इस जगह पे हूँ।
तो पहली फिल्म करते वक्त आपको झिझक हुई होगी?
बिल्कुल। आ, जब कभी भी मतलब इंसान को काम करने के लिए मिलता है, मेरे साथ ऐसा हुआ कि फर्स्ट टाइम जब मैंने कैमरा फेस किया तो जितने भी हमारे छत्तीसगढ़ के बड़े स्टार हैं, सुपरस्टार के बारे में तो मैंने आपको बता ही दिया है कि अनुज शर्मा जी के साथ मुझे स्क्रीन शेयर करने का मौका मिला। उसके अलावा मेरे उसमें जो माता पिता का किरदार निभाया वो भी इस इंडस्ट्री के बहुत ही फेमस और सीनियर आर्टिस्ट हैं, प्रदीप शर्मा, उपासना वैष्णव और जितने भी बाकी आर्टिस्ट हैं वो भी सब के सब सीनियर आर्टिस्ट हैं। तो सीखने के लिए भी मिला, लेकिन एक दिल में एक डर भी था कि इतने सारे कलाकार, इतने बड़े बड़े आर्टिस्टों के साथ मैं कैसे एक्ट कर पाऊँगा। लेकिन यह है कि हमारे जितने भी कलाकार थे वो सब सपोर्टिंग थे और उन लोगों ने बहुत अच्छे से कोऑपरेट किया और मुझे कोई परेशानी नहीं हुई, बल्कि बहुत कुछ सीखने के लिए मिला उनके साथ।
पहली फिल्म करने के बाद आपके पास बहुत सारे ऑफ़र आए होंगे, है ना? फिर उसके बाद आगे आपका क्या प्लान है? मतलब उसके बाद आपने क्या सोचा कि फिर क्या प्लान किया?
बहुत अच्छा क्वेश्चन किया आप, क्योंकि मैं हमेशा से सोचते आया हूँ कि ये मेरे साथ ही होता है कि शायद बहुत सारे लोगों के साथ होता होगा ये, कि मैंने स्ट्रगल तो जो किया सो किया, लेकिन जैसे ही मुझे पहली फिल्म मिली, वो पहली फिल्म की शूटिंग कंप्लीट नहीं हुई थी कि मुझे तीसरी फिल्म मिली, उसकी शूटिंग लास्ट नहीं हो पाई थी कि मुझे चौथी फिल्म मिली। इस तरीके से आज एक साल के अंदर मेरे पास चार से पाँच फिल्में हैं, जिन दो फिल्म तो कंप्लीट हो चुकी, दो फिल्म फ्लोर पे है, प्रेम संगिनी, और एक फिल्म की शूटिंग बीस फरवरी से स्टार्ट होनी है, तैमूर लव स्टोरी। तो ये मेरे लिए अच्छी बात है कहीं ना कहीं कि एक साल में मैंने चार फिल्में की है और जो कंटिन्यू करते आ रहा हूँ।
वक्त हो चला है छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम फिर आगे की बात करते हैं।